नमस्कार, गुड मॉर्निंग। prakhar gs के इस वीडियो सेशन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग पिछले एक सप्ताह के महत्वपूर्ण Current Affairs अर्थात 3 September से 9 September तक के Current Affairs की चर्चा करेंगे, जो आगामी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में इटालियन ग्रांड प्री 2023 किसने जीता है? तो सही उत्तर हो जाएगा option number A, Max Verstappen. इसने इटालियन ग्रांड प्री 2023 जीता है। ये बेल्जियम के निवासी हैं। मैक्स वर्स्टापेन बेल्जियम के निवासी हैं, जो रेड बुल रेड बुल के ड्राइवर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेली लॉ 2.0 हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने लॉन्च किया? सही उत्तर option number C, Arjun Ram Meghwal ने। हाल ही में केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने टेली लॉ 2.0 लॉन्च किया है। यह न्याय विभाग अनुच्छेद उनचालीस ए के प्रति अपनी प्रतिबद्धता के तहत टेली लॉ 2.0 लॉन्च की है। उनचालीस ए आर्टिकल उनचालीस ए समान न्याय और मुफ्त कानूनी सहायता से संबंधित आर्टिकल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश अपने संविधान में देश के मूल निवासियों को मान्यता देने के लिए जनमत संग्रह कराने जा रहा है? सही उत्तर option number B, Australia. Australia अपने देश के मूल निवासियों को मान्यता देने के लिए जनमत संग्रह कराने जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पुरुष हॉकी एशिया कप का खिताब किस टीम ने जीता है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, भारत ने। हाल ही में भारत ने पुरुष हॉकी एशिया कप 2023 का खिताब जीत लिया है। भारत ने पाकिस्तान को हराकर ये पुरुष एशिया कप हॉकी टूर्नामेंट जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तैतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन निम्न में से किस देश में आयोजित किया गया था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, इंडोनेशिया में। इंडोनेशिया के जकार्ता में तैतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन हाल ही में आयोजित किया गया था। आसियान का अर्थ होता है दक्षिण पूर्व एशियाई देशों का संगठन है आसियान, जिसकी स्थापना हुई थी 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ में थाईलैंड बैंकॉक में। इसमें वर्तमान में आसियान में 11 सदस्य हैं और ये 11 सदस्य हैं Thailand, Indonesia, Malaysia, Singapore, Myanmar, Vietnam, Philippines, Brunei, Cambodia और लाओस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन के सदस्य के रूप में किस भारतीय को चुना गया है? सही उत्तर option number A, Lokesh Suji. हाल ही में इंटरनेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन के सदस्य के रूप में लोकेश सूजी को चुना गया है। ये वर्तमान में स्पोर्ट्स फेडरेशन ऑफ इंडिया के डायरेक्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले एआई संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम को क्या नाम दिया गया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी इंद्रजाल। भारत के पहले एआई संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम को नाम दिया गया है इंद्रजाल। यह सिस्टम किसी भी प्रकार के ड्रोन से पूरे शहर की रक्षा कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर डेनियल मैकगेही किस देश से संबंधित है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी कनाडा। दुनिया की पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर डेनियल मैक मैकगेही का संबंध है कनाडा से। ये अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर बन गई है। कौन? डेनियल मैकगेही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शुरू किए गए मालवीय मिशन का संबंध है। तो हाल ही में शुरू किए गए मालवीय मिशन का संबंध है शिक्षा से। यह एक शिक्षा मंत्रालय के तहत यूजीसी की परियोजना है जो शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया का पहला पोर्टेबल आपदा अस्पताल का अनावरण किस देश ने किया है? दुनिया का पहला पोर्टेबल आपदा अस्पताल का अनावरण किया है भारत ने। यह जो दुनिया का पहला पोर्टेबल आपदा अस्पताल है, यह प्रोजेक्ट भीष्म के तहत एक घटक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला सौर शहर कौन बन गया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी सांची। मध्य प्रदेश का सांची शहर हाल ही में भारत का पहला सौर शहर बन गया है। पहला सौर शहर बनने के लिए सहयोग किया है आईआईटी कानपुर ने। सांची को भारत का पहला सौर शहर बनने के लिए इसमें सहयोग किया है आईआईटी कानपुर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला अंडरग्राउंड पावर ट्रांसफार्मर कहाँ स्थापित किया गया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी बेंगलुरु में। देश का पहला अंडरग्राउंड पावर ट्रांसफार्मर स्थापित किया गया है बेंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने ट्रांसजेंडर को ओबीसी का दर्जा दे दिया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी झारखंड ने। हाल ही में झारखंड ने अपने राज्य में ट्रांसजेंडर को ओबीसी का दर्जा दे दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई दिल्ली में आयोजित जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में निम्न में से किसे इसका नया अस्थायी सदस्य बनाया गया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए अफ्रीकी संघ को। हाल ही में भारत के नई दिल्ली में आयोजित जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में अफ्रीकी संघ को जी ट्वेंटी का नया सदस्य, नया अस्थायी सदस्य घोषित कर दिया गया है।
जी ट्वेंटी की स्थापना हुई थी 1999 में। इसमें जी ट्वेंटी में पहले यानी कि अफ्रीकी संघ के शामिल होने से पहले इसमें 19 देश थे। 19 देश प्लस यूरोपीय यूनियन, उन्नीस देश प्लस यूरोपीय यूनियन को मिलाकर जी ट्वेंटी बना बना था। अब इसमें अफ्रीकी संघ शामिल हो गया है। अफ्रीकी संघ में पहले से 55 देश शामिल हैं। अफ्रीकी संघ 55 देश, 55 अफ्रीकी देशों का एक समूह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उमियाम झील जो हाल ही में खबरों में थी किस राज्य में स्थित है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी मेघालय में। मेघालय में उमियाम झील स्थित है जो हाल ही में खबरों में थी। मेघालय में स्थित उमियाम झील को साफ करने के लिए रोबोटिक तक, तकनीक अपनाया गया है, इसलिए यह झील खबरों में थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर के मेट्रो रेलवे ने पर्यटक स्मार्ट कार्ड लॉन्च किया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी दिल्ली ने। दिल्ली मेट्रो ने पर्यटक स्मार्ट कार्ड लॉन्च किया है। यह नई दिल्ली में आयोजित जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन को ध्यान में रखते हुए पर्यटकों की सुविधा के लिए नई दिल्ली मेट्रो ने पर्यटक स्मार्ट कार्ड लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल द्वारा प्लेटिनम की उच्चतम रेटिंग के साथ ग्रीन रेलवे स्टेशन का प्रमाणन से सम्मानित किया गया? सही उत्तर option number D Vijayawada railway station जो आंध्र प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीसवें एशियाई खेलों के लिए भारतीय दल के ऑफिशियल स्पॉन्सर के रूप में किसे नामित किया गया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए अमूल को। उन्नीसवें एशियाई खेलों के लिए भारतीय दल के ऑफिशियल स्पॉन्सर के रूप में अमूल को नामित किया गया है। उन्नीसवां एशियाई खेल 2022 में होने वाला था, किंतु कोविड नाइन्टीन की वजह से अब यह 2023 में आयोजित होगा। और यह जो उन्नीसवां एशियाई खेल है यह चीन के चीन के हांगझू चीन के हांगझू शहर में आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की अध्यक्षता में होने वाले जी ट्वेंटी समिट में कितने देशों को गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी नौ देशों को। भारत के नई दिल्ली में आयोजित जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में, जिसमें हाल ही में अफ्रीकी संघ को अस्थायी सदस्यता दिया गया, उसमें गेस्ट कंट्री के रूप में नौ देशों को आमंत्रित किया गया था। ये नौ गेस्ट कंट्री थे बांग्लादेश, मिस्र, UAE, Netherland, Mauritius, Nigeria, Oman, Singapore और स्पेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले यूपीआई एटीएम को किस पेमेंट सर्विसेज द्वारा लॉन्च किया गया है? सही उत्तर option number B Hitachi payment services. Bharat के पहले यूपीआई एटीएम को हिताची पेमेंट सर्विसेज द्वारा लॉन्च किया गया है। हिताची इस काम के लिए हिताची को एनपीसीआई ने सहयोग किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नैसकॉम के नए चेयरपर्सन के रूप में किसे चुना गया है? तो नैसकॉम के नए चेयरपर्सन बनाए गए हैं राजेश नाम्बियार को। हाल ही में राजेश नाम्बियार को नैसकॉम का नया चेयरपर्सन चुना गया है। नाम्बियार इस माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के पूर्व अध्यक्ष अनंत महेश्वरी का स्थान लेंगे। अर्थात अनंत महेश्वरी जो माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के पूर्व अध्यक्ष हैं, ये नैसकॉम के चेयरपर्सन थे, जिनका स्थान लेंगे राजेश नाम्बियार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सरसाइज ब्राइट स्टार तेईस की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? एक्सरसाइज ब्राइट स्टार तेईस की मेजबानी मिस्र कर रहा है। यह एक बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है। इसमें इसका उद्देश्य भारत, यह एक बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास है जिसमें भारत की ओर से I N S I N S Sumedha I N S Sumedha शामिल हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस प्रक्षेपण यान से भारत का सौर मिशन आदित्य एल वन प्रक्षेपित किया गया? सही उत्तर option number D P S L V C fifty seven. P S L V C fifty seven से भारत का पहला सौर mission Aditya L one launch किया गया है। यह सूर्य के आदित्य एल वन जो है, यह सूर्य के फोटोस्फीयर, क्रोमोस्फीयर और सबसे बाहरी परत कोरोना का पर्यवेक्षण करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारंपरिक चिकित्सा पर पहला वैश्विक शिखर सम्मेलन विश्व स्वास्थ्य संगठन और आयुष मंत्रालय द्वारा कहाँ आयोजित किया गया था? सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, गांधीनगर गुजरात में। गांधीनगर गुजरात में पहला वैश्विक शिखर सम्मेलन विश्व स्वास्थ्य संगठन और आयुष मंत्रालय द्वारा आयोजित किया गया था और यह पारंपरिक चिकित्सा पर पहला विश्व शिखर सम्मेलन था। इसका आउटकम दस्तावेज गुजरात घोषणा पत्र को जारी किया गया है। इसी शिखर सम्मेलन में इसका आउटकम दस्तावेज गुजरात घोषणा पत्र के रूप में जारी किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहे जस्टिस अमिताभ राव समिति का संबंध निम्न में से किससे है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी, जेल सुधार से। अमिताभ राव समिति का संबंध है जेल सुधार से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन द्वारा बांध निर्माण के खिलाफ प्रतिक्रिया स्वरूप भारत किस नदी पर बैराज का निर्माण करने की घोषणा कर दी है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, सियांग नदी पर।
चीन द्वारा बांध निर्माण के खिलाफ प्रतिक्रिया स्वरूप भारत सियांग नदी पर बैराज के निर्माण की घोषणा कर दी है। यह जो सियांग नदी है ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, जिसे चीन में, इस सियांग नदी को चीन में यारलुंग यारलुंग जांगबो कहा जाता है, जो ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अनुसार समुद्री हीट वेव कब तक जारी रह सकता है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी 2024 तक। विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अनुसार 2024 तक समुद्री हीट वेव जारी रह सकता है। जो समुद्री हीट वेव है, जब समुद्र से किसी, समुद्र के किसी विशेष क्षेत्र में समुद्र के सतह का तापमान कम से कम पाँच दिनों के लिए तीन डिग्री से चार डिग्री सेल्सियस बढ़ जाता है, जिसे समुद्री हीट वेव कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश से M Q nine U A V Predator B drone खरीदने का अनुरोध किया है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी अमेरिका से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय रेल और परिवहन संस्थान का गति शक्ति विश्वविद्यालय में विलय हो गया है। गति शक्ति विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गुजरात राज्य में। गुजरात राज्य में स्थित गति शक्ति विश्वविद्यालय में हाल ही में राष्ट्रीय रेल और परिवहन संस्थान का विलय हो गया है। गुजरात के बड़ोदरा में स्थित है गति शक्ति विश्वविद्यालय, जो एक केंद्रीय विश्वविद्यालय के रूप में मान्यता प्राप्त है, जिसकी स्थापना हुई थी 2022 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Cheriyal scroll painting, Cheriyal scroll painting जिसे हाल ही में जीआई टैग मिला है, किस राज्य से संबंधित है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी तेलंगाना राज्य से संबंधित है। चेरियल स्क्रॉल पेंटिंग जिसे हाल ही में जीआई टैग मिला है, यह भारत के तेलंगाना राज्य से संबंधित है। धन्यवाद।